आप लोग देखते होंगे कि हमेशा नार्को टेस्ट और एक है आपका पॉलीग्राफ टेस्ट, ये दोनों चर्चा में बने रहते हैं। अभी चर्चा में इसलिए है क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं और कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष रहे हैं बृजभूषण शरण सिंह पर महिला पहलवानों ने यौन शोषण के और आप देखिए उन्हें धमकाने के और मानसिक प्रताड़ना देने के आरोप लगाए हैं। और उसी लिए आप देख रहे हैं कि नार्को टेस्ट की बात भी हो रही है कि नार्को टेस्ट कराया जाना चाहिए। किसका? बृजभूषण शरण सिंह का। तो आप लोगों के दिमाग में ये सवाल जरूर आता होगा कि ये नार्को टेस्ट होता क्या है, पॉलीग्राफ टेस्ट कैसा क्या होता है और ये कैसे होता है, और इस पर हमारा सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, और क्या नार्को टेस्ट सौ परसेंट सौ फीसदी सही होता है। तो इन सब के जवाब हम लोग आज की इस क्लास में देखने देखेंगे। और याद रखिए, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हर पड़ाव पर आपको मुझे लगता है इस टॉपिक से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आपके पास होनी चाहिए। अगर नार्को की बात करें हम लोग तो एक ग्रीक शब्द है, नार्के से निकला हुआ है और इसका अर्थ होता है बेहोशी अथवा उदासीनता। तो आप देखिए 19वीं सदी में इटली के एक क्रिमिनोलॉजिस्ट सीजार लोम्ब्रोसो ने पूछताछ के दौरान अपराधी के ब्लड प्रेशर में होने वाले बदलाव का पता लगाने के लिए एक मशीन बनाई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ तेरह में, 1914 में अमेरिकी मनोवैज्ञानिक विलियम मास्टर ने एक ऐसी ही लेकिन इससे थोड़ी एडवांस मशीन बनाई और इस तरह आप देखिए धीरे धीरे इस तकनीक में सुधार हो, होता गया और इस तरह के परीक्षणों का चलन बढ़ता चला गया। साल 1921 में आप देखिए कैलिफोर्निया के एक पुलिस अधिकारी जॉन लार्सन ने भी इसी तरह की मशीन बनाई थी। और आप देखेंगे अगर आप लोगों को देखना है, अगर कोई मनोवैज्ञानिक चिकित्सक है या आप अगर आप लोग मनोविज्ञान को पढ़े हैं, समझे हैं, तो अगर सामने वाले को आप लोग जब वो बोल रहा है उसके हाव भाव को आप लोग अगर पढ़ पाए तो आप लोग समझ सकते हैं कि वो झूठ बोल रहा है या सही बोल रहा है। उसका आप देखिए ब्लड प्रेशर होता है वो भी नीचे ऊपर होने लगता है और उसके हाव भाव बदलने लगते हैं। और इस टेस्ट का इस्तेमाल मूलतः अपराधियों से सच उगलवाने के लिए किया जाता है, यानी यह झूठ पकड़ने वाली एक तकनीक है। और जिस इसमें जिस व्यक्ति का टेस्ट किया जाता है उसे कुछ दवाइयां या इंजेक्शन दी जाती है। और सामान्यतः आप देखिए ट्रूथ ड्रग नाम की एक साइकोएक्टिव दवा या फिर सोडियम पेंथो पेंटोथॉल का इंजेक्शन दिया जाता है और इस दवा को ट्रूथ सीरम भी कहा जाता है।
और सोडियम अगर पेंटोथल की बात करें तो ये तेजी से काम करने वाला एक एनेस्थेटिक है और अधिकतर टाइम में आप देखेंगे सर्जरी के दौरान बेहोश करने के लिए दिया जाता था ये। और झूठ बोलने के संकल्प को कमजोर करती है ये सोडियम, सोडियम पेंटोथल। तो आप देखेंगे इसलिए इसे क्या कहते हैं, ट्रोसीरम भी कहते हैं। और कहते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान खुफिया अधिकारियों ने इसका इस्तेमाल किया था पहले, और इसकी वजह से वह आदमी अर्धबेहोशी की हालत में चला जाता है। और अर्धबेहोशी का मतलब होता है ना कि वह व्यक्ति पूरी तरह से बेहोश होता है और ना ही पूरी तरह से बेहोश में रहता है, और इस स्थिति में उस व्यक्ति का दिमाग झूठ नहीं कर पाता है और वह सवालों का सही सही जवाब देता है, ऐसा माना जाता है। कई शातिर होते हैं जो आप देखते हैं कि इसे भी फेल कर देते हैं। कैसे किया जाता है? तो आप देखिए नार्को टेस्ट से पहले व्यक्ति का शारीरिक परीक्षण किया जाता है और इसमें विशेषज्ञों द्वारा उसकी उम्र, स्वास्थ्य और जेंडर की पूरी तरह जांच की जाती है। फिर आप देखिए अगर विशेषज्ञों को लगता है कि उस व्यक्ति का स्वास्थ्य पूरी तरह सही नहीं है तो उसका टेस्ट नहीं किया जाता है, क्योंकि अगर उस अवस्थ अस्वस्थ व्यक्ति को सोडियम पेंटोथल का इंजेक्शन दिया गया तो इसके, इसका उसके शरीर या दिमाग पर काफी बुरा भी असर हो सकता है, वह व्यक्ति कोमा में भी जा सकता है। ये सोडी, सोडी पेन, पेंथोटल के बारे में याद रखिएगा, पेंटोथल भी कह देते इसे। यह टेस्ट जांच अधिकारी और डॉक्टर, फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स और मनोवैज्ञानिकों की मौजूदगी में होता है, उनके सामने होता है। इसी तरह का एक आप देखते हैं पॉलीग्राफ टेस्ट होता है और इसमें आप देखिए विशेषज्ञों का मानना है कि जब कोई व्यक्ति झूठ बोलता है तो उसके शरीर के अंदर कई तरह के बदलाव होते हैं, जैसे कि सांसों की गति, हृदय गति, ब्लड प्रेशर और पसीने आदि में बदलाव। इन्हीं बदलाव से पता लगाया जा सकता है कि वह व्यक्ति सच बोल रहा है या नहीं। यह है पॉलीग्राफ टेस्ट। और पॉलीग्राफ टेस्ट में दवा की जगह व्यक्ति के शरीर में तब तमाम तरह की मशीन, मशीनें लगाकर सच्चाई पता करने की कोशिश की जाती है। और मिसाल के तौर पर आप देखिए आरोपी के दिल की धड़कन नापने के लिए कार्डियो कप इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोडस लगाया जाता है और इस तरह उस व्यक्ति की सांस, हृदय गति, पसीने और ब्लड प्रेशर को भी नापने के लिए कई तरह की मशीनें लगाई जाती है। और टेस्ट की शुरुआत में कुछ साधारण सवाल किए जाते हैं, मस-, मसलन आप देखिए पूरा नाम, पता, माता-पिता का नाम, उम्र और कुछ सामान्य जानकारी। इसके बाद अपराध से जुड़े सवाल किए जाते हैं उससे। अगर मशीन में से जुड़े ग्राफ में इन सवालों की वजह से कोई बदलाव आता है तो इसका यह मतलब हुआ कि वह व्यक्ति सच नहीं बोल रहा है। पहले आप देखिए नॉर्मल सवाल पूछे जाएंगे जो सच होंगे, फिर एकाएक आप देखिए उससे किस तरह से उस अपराध से जुड़े सवाल पूछे जाने लगेंगे। और आप देखेंगे जब आप सच से झूठ में प्रवेश करेंगे तो हाव भाव बदलाव ये सब देखने को स्वाभाविक सी बात है।
और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है? सुप्रीम कोर्ट यानी कि हमारी सर्वोच्च अदालत की बात हो रही है और एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। तो साल 2010 में सेल्वी एंड अदर्स बनाम स्टेट ऑफ कर्नाटक केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जिस व्यक्ति का पॉलीग्राफ या नार्को टेस्ट किया जाना है उसकी सहमति जरूरी है। इसके अलावा नार्को टेस्ट के लिए कोर्ट की अनुमति लेना भी अनिवार्य है। कहने का मतलब यह है कि अगर आप देखिए कि बृजभूषण शरण सिंह चाहें तो नार्को टेस्ट या पॉलीग्राफ टेस्ट दे सकते हैं, उस पर सहमति जता सकते हैं, लेकिन जबरदस्ती कुछ नहीं हो सकता है, याद रखिएगा। और सुप्रीम कोर्ट की आप देखिए कोर्ट की किसकी, कोर्ट की अनुमति भी आवश्यक होती है इसमें। और कोर्ट के मुताबिक किसी व्यक्ति को इस तरह के टेस्ट के लिए मजबूर करना उसकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता का उल्लंघन है। और संविधान के अनुच्छेद 20(3 को पढ़ेंगे तो इसके तहत किसी भी व्यक्ति को अपने खिलाफ गवाह बनने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है। ये आपका मौलिक अधिकार करता है। संविधान का भाग 3 आप लोग पढ़ते हैं ना, उसी की बात हो रही है। अदालत ने आगे कहा था कि इस मामले में साल 2002 में, माफ करिए, साल, साल 2000 में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग द्वारा जारी दिशा निर्देश फॉलो किए जाने चाहिए। और अगर हम लोग मानव अधिकार आयोग की बात करें तो ये आप देखिए मानव अधिकारों की सुरक्षा के लिए काम करता है एक तरह से, ये आप लोग याद रखिएगा। और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की, तो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले इसके अध्यक्ष थे रंगनाथ मिश्रा, ये भी याद रखिएगा। अभी वर्तमान में कौन है ये आप लोग बताइए। अब बात आती है कि यह टेस्ट सौ फीसदी सही होता है या नहीं। तो मंजूरी मिलने के बाद ही ऐसे टेस्ट विवादों में रहे हैं, और क्योंकि नार्को और पॉलीग्राफ टेस्ट से प्राप्त नतीजे हमेशा सही नहीं होते हैं। और कुछ अपराधी इतने शातिर होते हैं कि वे झूठ बोलकर भी इस तरह के टेस्ट की पकड़ से पकड़ में नहीं आते हैं। शायद यही वजह है कि इन टेस्ट की विश्वसनीयता पर अक्सर सवाल भी उठते रहते हैं। अमेरिका और ब्रिटेन में जैसे तमाम ऐसे बड़े देश हैं जहां पर इन टेस्ट पर बैन लग चुका है, कोई मतलब नहीं है इनका। और याद रहे, ऐसे टेस्ट के दौरान अगर आरोपी अपना अपराध स्वीकार कर ले, कर भी ले तो भी अदालत इसे नहीं मानता है, क्योंकि अपराधी अपने पूरे होश हवास में इस तरह के बयान नहीं देता है। और उदाहरण के तौर पर अगर आप देखेंगे, अगर किसी अपराधी ने स्वीकार कर लिया कि उसने हत्या की है तो कोर्ट इसे साक्ष्य नहीं मानेगा। हाँ, अगर पूछताछ के दौरान पुलिस अपराधी से यह पूछती है कि उसने हत्या करने के बाद हथियार कहाँ छुपाए थे और पुलिस इस हथियार को ढूंढ कर लाती है तो वह हथियार साक्ष्य माना जाएगा, लेकिन उसके द्वारा जो बयान स्वीकार किया गया है, जो हत्या स्वीकार की गई है, उसे सही नहीं माना जाएगा। ठीक है, अब आप मान लीजिए कि किसी से पूछते हैं कि आपने हत्या की, वो हथियार कहाँ डाला था, उसने कह दिया कहीं फेंक दिया था, वो हथियार मिल जाता है, तो वो एक साक्ष्य के रूप में जरूर उसका उपयोग हो सकता है।
ये है आपके पॉलीग्राफ टेस्ट और नार्को टेस्ट। इनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा और अगर आप आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो ज़रूर आपका इनका आंसर दे पाएंगे बेहतर तरीके से। आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो मेरे लिए तो ज़रूर आप लोग बता सकते हैं।